हैलो माइ डियर स्टुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तो प्रिवेस लेक्चर में एक पॉइंट को बताना उसमें छूड़ गया था कि ट्रॉपोस्फेर की अपर-most boundary होती है जो ट्रॉपोस्फेर 12-15 किलोमेटर की एल्टीटूर तब जो फैला रहता है तो इसकी अपर-most boundary होती है उसको ट्रॉपोस्फेर की उसको ट्रॉपोपोज करते हैं क्या करते हैं ट्रॉपोज यह भी कुछा जाता है कि ट्रॉपोस्फेर की अपर-most boundary क्या होती है या उसको क्या करते हैं तो उससे क्या करते हैं ट्रॉपोज और कभी-कभी इसकी थीकनेस भ 1.5 km होती है चलिए आब बात करते हैं नेक्स लेयर की स्टैटोस्फियर की करते हैं महीं समताफ मंदल भी करते हैं समताफ मंदल भी कहा जाता होके इसके हाई की बात करें है कह से कहा तक फैला होता है फैला होता है पंदरः से 50 km की उचाई तक यह फैला होता है और अगर हम इसमें temperature की बात करें तो dear students क्या होता है कि 20 km की उचाई तक 20 km की उचाई तक मतलब 15 km तक तो क्या है प्रोपो स्वेर है 15 to 50 km तक है इस टो स्वेर क्या है तो 20 km की 20 km की उचाई तक जो temperature होता है इस्टाटो स्वेर में वह constant रता है स्वेर में 20 की उचाई तक मतलब 20 km क्या रता है कॉंस्टेंट रहता है इसलिए इस्टेटोस्फियर को हिंदी में समताभ मंडल करते हैं क्योंकि स्टेटोस्फियर में 20 km की उचाहित तक 25 से 20 किलिमेटर के उचाएता है पापमानमे कोई परिवर्थल नहीं आता है या 20 से है 50 किलयोंटर 20 से 50 किलयोंटर है कि जैसे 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 इसके बाद अल्टीटूड बढ़ता जाता है वैसे त्मप्रेचर बढ़ता जब जता है जिज evac arrity नाई बढ़ती जाती हैं 50 किलयोंटर तर्ण वैसे 20 किलोंटर के बाद जो टम्प्रेचर होता है वो बढ़ता जाता है तापमान में बढ़तरी होती है तापमान बढ़ता जाता है ओके तो कुस्टन इस कहां से कहां तक बढ़ता है माइनस 56 तक टापमान के बढ़ता जाता है अब यहां ध्यां दीजए ऐल्टी बढ़ने के साथ टम्प्रेचर बढ़ता है तो यहां कौंशा लेसरे रित आजाएगा यहां सा टॉटीव लापस रिट पाएजायगा यहां के नीगेटिव लापस रिट पाएजाएगा नीगेटिव लॉटूरीट क्यूंकि जब टोड़ने के साथ टॉम्प्रेचर भी बनता जाता है तोसे हम नीगेटीव लेट सब्सक्राइब और जब अम्हें के साथ टमप्राइचर शोतक हूँ सब्सक्राइब तुम्हें हैं और टीटीड बाने था तब उसे प्रोपस्टाइब काहते हैं तर यहां नीगेटिव लाप में स्टेटो स्पेर में ऊचाय बढ़ने के साथ टमपरेचर क्यों बढ़ने लड़ता है उचाय बढ़ने क्योंकि स्ट्र साइबरेच हे अल्ट्रा ट्रीट औरी स्टेटो सब्सक्राल और में यह अ Israeli लेयर में कौन से गास्वा जाती है ओजोल गास ॉय ओजोलनого से क्या करती है यूँ भी रेजी का एक जोप्सन करती है सब्सक्राइब के absorption होने के कारण absorption होने के कारण क्या होता है इस लेयर में temperature altitude या उचाहिए बढ़ने के साथ सा बढ़ने लगता है clear क्यों बढ़ता temperature just because of absorption of ultraviolet range तो कि अब ultraviolet range की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर जनना अमारे लिए जरूरी है कि ultraviolet range को wavelength की basis पे तीन टाइप में डिवाइड किया गया है UVA UVB और UVC इसके wavelength को देखिए जो UVC का wavelength होता है ultraviolet C का wavelength 150 to 230 nm 150 to 230 nm 150 की wavelength range में UVC आ जता है UVB का wavelength range होता है 230 to 310 nm 230-310 nm 230-310 nm की बीच ultraviolet B UVB का wavelength होता है और UVA कि बात करें तो 310 nm से 410 nm 310 nm wavelength range क्या हो किसका होता है UVA का तो UVA क्या होता है non lethal होता है इससे कोई भी नपसाल किसी भी life या किसी और्गनिजम को नहीं होती है UVB क्या होता है इससे sunburn होता है जब धूप में निकलते हैं तो स्कीन काली पढ़ जाती है वह किसी वज़े से होता है अल्ट्रा वाइलेट बी की बज़े से होता है यह हमारे इसकीन के सबसी निचले लेयर सब क्युटिनेस लेयर तक बहुँ जाता है और इसकीन में कैंसर काज करता है ओके तो UVA is non lethal UVB काज़े sunburn and it also deplete ozone layer UVC काज़े skin cancer इसके wavelength range को याद रखिएगा यह इसका wavelength range भी बहुत important है UVC का 152, 230, UVB का 232, 310 और UVA का 10 to 4, 10 nanometer चोंकि यह UV range यह UV range का stratosphere में absorption होता है यह UV range are being absorbed at stratosphere okay वो भी कितना कितना UVB का 50% UVB का 50% और UVC का 90% absorption हमारे stratosphere में या ozone layer में या ozone layer में हो जाता है इसलिए उचाई बढ़ने के साथ stratosphere की temperature बढ़ने लगती है उचाई बढ़ने के साथ temperature बढ़ने लगती है ध्यान रखीएगा मानेस 56 से मानेस टू डिवरी संच तक इसलिए इसमें negative lapse rate आ जाता है ओके temperature क्यों बढ़ा विकाज आव एप्जाप्सन आफ यूवी रेंज भाई ओजोन और ओजोन का है इस ट्रटो स्फेयर में है यह यूवी एबी सी ध्यान रखीएगा इसके प्रोपर्टिज को याद रखीएगा और इसके वेवलेंट रेंज को याद रखीएगा ओके इस ट्रटो स्फेयर में एंटिट्यूट बढ़ने के सासर ता टमपरेचर बढ़ाता जाता है यहां एक इमपॉर्टेंट अर। आप याद इखना है इस ट्रटो स्पेयर में में उट्ताई भणने के सासरइषह अ ठमपरेचर बढ़ रहा है तो इस daunting को तंप्रेचर इन्वर्जन करते हैं इस फिनामना को तंप्रेचर इन्वर्जन करते हैं तंप्रेचर इन्वर्जन करते हैं तंप्रेचर इन्वर्जन या थर्मल इन्वर्जन करते हैं थर्मल इन्वर्जन करिए चाहे तंप्रेचर इन्वर्जन करिए चाहे थर्मल इन्वर्जन कहिए, चाहे टमप्रेचर इन्वर्जन कहिए, थर्मल इन्वर्जन या टमप्रेचर इन्वर्जन क्या होता है, इन्वर्जन मतलब उल्टा हो जाना, किसका उल्टा हो जाना, ट्रोपोस्फेर में क्या हो रहा था, एल्टीटूट बढ़ने के साथ सा temperature decrease हो रहा था temperature कम हो रहा था लेकिन जैसे स्टेटोस्फेर में आए बीस किलुमेटर की उचाहिए तक तो पहले constant था उसकी बाद च्यांगवा temperature बढ़ना start हो गया okay temperature बढ़ना start हो हुआ हैं इसी प्रोस्टेस को बोलते हैं टम्परेचर यह थर्मल इनवर्जन पाज आता है उसके बात करेंगे अभी यहाद रखिए कि इस्टेटोस्वेर में थर्मल इनवर्जन पाज अता है यह स्टेटोस्पेर आगर हम गयस की बात करें तो हम जानते हैं कि इसमें वह जोंड गयस पारिती यह इस लिए इसरिटका को ओजोंड भी करते हैं अब बात याए कि इसमें िर्ट करते हम घर वा जोती है 25 km के एर्टी टूर तखी पाय जए जाती है कि स्टीफ मेर्ट में encant जो रहे Państ गैस ज़िह को मैक्सिम मोरी जोन फिर वो सिर्ट 25 डूर मीटर की उचाय तक ही आए जाती है सिर्फ 25 किलेमेटर की उचाय तक ही आए जाती है 25 का तो हुआ है 15 15 तो 35 यह 25 ओके तो जो जोनों स्फेयर वे जो मैक्सिमम जोनों होगी वह कहा तक पाई जाएगी उचाय तक ही पाई जाएगी आगर मिशने बीक्लावट की बाती है जिसकी ट्रोपल जीड़ावध क्लावड की तक इस Nacryus Cloud को Mother of Pearl भी करते हैं, मैं आलिकरा हो रहा हुले हैं, Mother of Pearl, Mother of Pearl, Mother of Pearl, इस Nacryus Cloud को Mother of Pearl Cloud भी कहा जाता, यह अक्सर जामिक पूछा भी गया है, इंगया, त्पर्ष और झाल ऐसों निद्वर, द्हें को ज़ते हैं ओगर्तो जाए स्वाहर हैं कीने, जपाराण सब्सक्राणों काुद दखेमागी इतर डाइघान हैं झाल। पोलर स्टेटोस्फेरिक क्लाउड भी करते हैं पोलर स्टेटोस्फेरिक क्लाउड और सबसे इंपोर्टन बात यह भी है कि इस टाइप का क्लाउड या पोलर स्टेटोस्फेरिक क्लाउड या मदर ऑफ प्ल क्लाउड कहा पा जाती है आर्ठ के किस रीजें में उकेजिटर्क में अर्षी के से क्लाउड होते हैं पूल पर पाजाते हैं नौप पॉल और साओट पूल की बाद अगर यह आप से पूछा जाए कि नेक्रियस क्लाउड मादर परफल या पॉलर स्टेड़ोस्फेरी क्लाउड किस पोल पी ज्जादा पा जाता है साओध पूल पर यह नौफ पूल पे तब इसका लिए जो temperature की requirement होती है वो मिनमम temperature होता है मानस 78 डिग्री सेल्सीयस चुकि South Pole पे temperature जो होता है मानस 78 डिग्री सेल्सीयस सी भी कम पा जाता है इस लिए इस नैट्रियस cloud का या polar stratospheric cloud का या मदर अपरल का स्वाउट पोल पर जाधा होता है साउट पोल पर जाधा होता है जा फिकरते हैं इसके रूल की यह क्या रूल करता है इसको ज्ञान से समझेiera कि नेक्रियर्यस क्लाउड या पूलर स्टरोस्फेरिक क्लाउड ओज॑न हॉल के वर्मेशन में बहुत इंपॉर्टिंट रोल जो करे कर करता है मैं इसी पूलर स्टरोड़स्फेर्य क्लाउड या नाक्रियर्यस ऐसा सर्फेस्स परवाइड कराता है, जिसकी वज़य से जो अन रेक्टिव कलॉरीन होती है, वो रेक्टिव कलॉरीन में इसको convert कर देता है, मतलब कि जो polarized Ped HCV3L2D होती है, वो अन रेक्टिव कलॉरीन को re kunnen कलॉरीन में convert कर देती ए, देखिए, ओजोन होल का किसी वज़े से होता है klorine fluorine bromine in compound की वज़े से हेलोंस compound की वज़े से halogen की compound की वज़े से and kolorine लणा habían compound जो ओजो नौल का formation करता है एक तो यह क्लोरिन के अनिक्टिफ और को रिघ्टिफ और में करता है और दूसरा यह nitrogen के compound को remove कर दिता है polar stratospheric cloud nitrogen के compound को remove करता है nitrogen सप्पाउन की काम क्या है यह करी क्लोरिन का कि और इस कमका करते हैं रोकते जो को चाहिए न को सब्सक्राइब है तो एक तो जो रोक रहे थे इनको उनको रिमूब कर दिया Polar Stadosph crate Cloud और जो कर रहा है उनके Activity को बढ़ा दे रहा है क्या करता है की ओजोन होल की फार्मिसन में important role play करता है मैक्सिमुम ऊजोन 25 पीकि उचाई तक ही पी Pastि यह is Yaklar कहते हैं 멱्णा ये यह 25 कि वह चाहिती है இ पाजाती है और इस जो सबसे उपर की जो Цरी अपर्मश्ट पहुंध को बोलते हैं इस पाउज इस्टेटव पाउज कि इस्टेतर पहुझ ऑकि हैं और एस यह जलिओ सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरह हम नहीं देखा कि कैसे पूल और स्टाटोस्फेरी क्लाउड ओजून होल के सब्सक्राइब करते हैं अब बात करते हैं अगर इसके हाइड की बात करें उजाई की बात करें कि यह कहा तक फैला है तो यह जो है फिप्टी टू एटी किलिमेटर पचास से सब्सक्राइब होगा है अगर हम इस में टमप्रेचर की हाथ क्या होता है कि मीजो स्फेर में जैसे जैसे अलटी टोड क्हक्म भड़ती जाती है मीजोस्फेर में जैसे से अल्टीटूड उचाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे टंपरेचर डिक्रीज होता जाता है माइनसटीज बढ़ने के साथ साथ घरता जाता तो उसको हम पॉजिटिव लैपस रेट करते हैं उसको हम positive lapse rate काते हैं, okay, one more important point, mesosphere is having lowest atmospheric temperature, mesosphere में सबसे minimum, सबसे lowest temperature पाज़ता है, minus 92 degree Celsius, okay, तो ये भी question पूछा जाता है, कि किस layer में सबसे minimum temperature पाज़ता है, तो mesosphere में सबसे कम temperature, mesosphere में पाज़ता है, minus 92 degree Celsius, इसमें सबसे lowest temperature पाज़ता है, clear, तो अगर हम cloud की बात करें, तो mesosphere में जो cloud पाज़ता है, उसको हम noctilucent cloud करते हैं, noctilucent cloud करते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ summer night में दिखाई देता है और इस cloud से कोई भी precipitation नहीं होता है क्योंकि ये cloud meteor से बना होता है जो उलका कि वहते हैं उनकी जो दूल कर आपस मेरा गयर से जो लोटे होते हैं उन पांटिकल से कि इस लुड्म का फार्मर्मस और होता है तो जो याद रिखना लिवाथ है जो इस लेइप मेन टमप्रेचर करें मारस्ट्रेक्रमाने टू से मारस ऌानेक्ट मारस्टू से मारस staging और रिबर मेन्म टमप्रेचर होता है कि वह सो तो यह में घंडा होता है टोल पर में गैस की बात करें तो इसमें दो गैस इसीच पाज़ से थी वो भी आयन के फार में O+, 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 and O+, and the uppermost boundary of the mesosphere is known as mesopause, okay, mesosphere के uppermost boundary को mesopause करते हैं, okay, ठीक, इसी तरह ये thermosphere और mesosphere की बीच की भी boundary कर लाएगी, चलिए अब बात करते हैं, atmosphere की next layer की, thermosphere, okay, thermosphere is the fourth layer of the atmosphere, this is the fourth layer of our atmosphere, अगर इसके height की बात करें, तो ये 80 km से लेकर ये 400, 80 से 400 km की उचाई तक ये फैला रहता है, और अगर हम इसमें temperature की बात करें, thermosphere में temperature की बात करें, temperature के pattern की बात करें, तो thermosphere में क्या होता है, कि altitude बढ़ने के साथ साथ temperature जो है, exponentially इसे फी बढ़ता जाता है, temperature बढ़ता जाता है, कहा से कहा देख बढ़ता है, माइनस 92 डिगरी सेल्सियस, माइनस 92 डिगरी सेल्सियस, to 1200 डिगरी सेल्सियस, 1200 डिगरी सेल्सियस, माइनस 92 डिगरी सेल्सियस to 1200 डिगरी सेल्सियस, तो altitude बढ़ने के साथ साथ temperature इसमें बढ़ता जा रहा है, तो यहां पर कौन सा lapse rate पाजाएगा, निगेटिव lapse rate, यहां पर कौन सा lapse rate पाजाएगा, निगेटिव lapse rate, ओके, उचाई बढ़ने के साथ सा temperature बढ़ता जा रहा है, तो यहां पर निगेटिव lapse rate पाजाएगा, तो question is, कि thermosphere में altitude या उचाई बढ़ने के साथ temperature क्यों बढ़ता जाता है, तो क्योंकि इस layer में, thermosphere में high intensity, x-rage, x-rage and gamma-rage, x-rage and gamma-rage या करती है, इस layer में absorb होती है, थर्मोस्फेर में x-rage या gamma-rage का absorption, इन दोनों रेज का absorption होता है, इनके absorption होने की वज़े से thermosphere में altitude उचाई बढ़ने के साथ temperature बढ़ता जाता है, temperature जो है कि वो बढ़ता जाता है, thermosphere के बारे में एक interesting point ये है, कि दीन के समय में क्या होता है, कि इसकी उचाई बढ़ जाती है, दीन के समय में क्या होता है, कि incoming solar radiation से जब x-rage, gamma-rage यहाँ पी इंटर करती है, तो insulation या incoming solar radiation से या x-rage या gamma-rage की वज़े से क्या होता है, इसमें temperature बढ़ जाता है, जिसकी वज़े से क्या होता है, कि दीन के समय में क्या होता है, कि थर्मु अस्फेर की उचाई बढ़ जाती है, Okay, maximum 400 km तक या बढ़ जाती है लेकिन रात के समय में क्या होता है रात के समय में क्या होता है कि इसकी उचाई घट जाती है इसकी जे उचाई 400 किलिमिटर तक है इससे कुछ कम हो जाती है घट जाती है कहने के मतलब कि temperature की influence में इस thermosphere की उचाई घरती बढ़ती रती है इसलिए इस layer को thermosphere कहा गया है Just because of the influence of temperature इस layer को thermosphere कहा गया है इस layer को thermosphere कहा गया है इस layer को ionosphere भी कते हैं इस layer को ionosphere भी करते हैं क्योंकि high intensity x-ray और gamma range इन दोनों range की intensity बहुत ज़्यादा होती है तो x-ray और gamma range के इतने ज़्यादा high intensity वाले range के इंटर करने के बाद यहां की जो gases होती है वो ion के form में कनोट जाती है O+, O2+, NO+, यहां की जो gases होती है वो ion के form में कनोट जाती है किसी लिए इस layer को ionosphere भी करते हैं Gases ion के form में present होती है क्योंकि high intensity वाले x-ray और gamma range यहां पे absorb होती है इतने ज़्यादा intensity वाले range के आने के बाद यहां की जो gases होती है वो ion के form में कनोट हो जाती है इसलिए इस layer को ionosphere भी करते हैं और इसमें अगर gases की बात करें तो यहां भी जो gases होती है यहां भी gases के तीन इस पिसीच पा जाती है कौन कौन O2 plus और NO plus ध्यान दीजेगा मीजो स्फ्यार में सिर्फ O2 और NO plus था O2 plus नहीं था और thermosphere में O2 plus और NO plus यह तीन इस पिसीच हैं यह बहुत ही important question हो सकता है क्योंकि कई बार पूछा भी जा चुका है कि Thermosphere में निमलिकित में से कौन सी इस्पिसीच नहीं पा जाती है कौन सी गास की स्पिसीच नहीं पा जाती है Thermosphere में तीन इस्पिसीच ध्यान किया O2 plus NO plus और मिसोस्फ्यार में only O plus and NO plus तो अब बात करते हैं थर्मोसफ्यार के importance की Thermosphere क्या होता है यह radio सवाहां पर साउंड वैब या लॉओं लेंध वाली रेडियो वैब जब भी जाती है तो आइनोस्फेयर या फार्मोस्फेयर से उन लॉओंग वाली वैडियो को रिफलेट कर देता है जो ग्राउंड रिसीवर होते हैं उनके द्वारा वो रिसीप किया जाता है और इस तरह से रेडियो काम करता है अगर थर्मोस्पेर को एक्मोस्पेर से हटा दिया जाए तब क्या होगा तक जो भी लॉंग वेब लेडियो वेव और साउंड वेव ऊपर भीजी जाएंगी وہ रिफ्लेक्ट होके वापस नहीं आपाएंगी वो कहां चले जाएंगी वो इस पीस में चले जाएंगी वो इस लिए थर्मोस्फेर रेडियो कम्यूनिकर्शन में बहुत ही इंपोर्टन डॉल प्ले करता है और हम एक बात और कर चुके है कि दीन के समय में जो थर्मोस्फेर की उचाए बढ़ जाती है क्यूकि इंसुलेसन में से क्या होता है कि एक्सिणसन होता है गैस योजने करती है तो उसके गैस के मालेक्वल दूर धुर हो जाते है क्यों प्लेग तो प्रेडवेशन में क्या होता है जब रागивает वाले ऐउपहर्स फोड़ से अव्यकर की गैस आओनसे हैं वो क्या करती हैं, इस्पेस में चली आती हैं, कब दीन के समय में, दीन के समय में क्यों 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 की समय में स scor vou leit की radiation से क्या होता हैं,ट is expand गैस स्पेंट हो जाती है इसकी उचाई बढ़ जाती है एक तो यह दीन दीन के समय में कैसा हो जाता है वीरल हो जाता है वीरल हो जाता है रेरर हो जाता है तो क्या होता है कि जो कुछ sound wave क्या होती है long wavelength वाली sound wave वो इस पेस में चली आती है वो reflect वह को वापस नहीं आ आती है इसलिए दिन के समय में रेड्यू में अच्छी आवाज नहीं क्या होता है जाके लाइब तो जितने भी लॉंग वेवलेंग वारी जो उपर भीजि जाती है वह इस डेस लेयर से रिफ्लेक्ट होगर के पूरी पूरी वापस प्रित्ती की सथा पर आ जाती है और जूसको रिसीबर के द्वारा रिसीब करें जाता है इसलिए रात के समय में रिडियो से साउंड अच् वाले जो रेज वह हैं वह इंटर करती हैं तर्मो स्फेयर में और यहां पर जो भी गैसे से उनको आयन को सब्सक्राइब करदेती हैं और इसी आयोनाइज़ोटर या आयनी और करण की तर्मोश्फियर में कई सारे लेयर कासा हुआ था जैसे D-Layer E1 और E2 F1 F2 और G-Layer E1 और E2 को collectively E-Region बोलते हैं बात करते हैं D-Layer की D-Layer की जो ठीकनेस होती है वो 10-10 km होती है 80-90 km की ठीकनेस वारे रीजन को बोलते हैं D-Layer क्योंकि इसके पहले 3-Layer पाया जा चुके हैं कौन कौन ? Troposphere, Stratosphere, Mediosphere, Thermosphere इसलिए अगर Troposphere को A-Layer बोले Stratosphere को B, Mediosphere को C तो D-Layer कौन होगा ? Thermosphere और उस Thermosphere में भी Analyzation के बाद जो different layer बने हैं वो इसमें सबसे पहला layer D-Layer है okay양 क्या होता है इसकीदिकस 10 точagen क्या है कि जो लॉग वेव लेंथ वाली जिसांड वेव होती है यह इनको रिफलेट करता है यह इन свое रिफलेट करता है लेए कै करता है लॉग वाली साउंड वेव को यह रिफलेक्ट करता है क्रिया दिया दीजगा medium और short wavelength वाले sound wave को ये layer reflect नहीं कर पाती है medium wavelength वाले sound wave को कौँ reflect करता है E1 layer और short wavelength वाले sound wave को कौँ reflect करता है ये E2 और F1 और F2 layer के दोरा reflect किया जाता है 82, 130 km 80-130 km की उचाई वाले layer को हम canally have a side layer भी करते है canally have a side layer क्योंकि इस layer की खोज canally have a side नहीं किया था 360-400 km की उचाई तो जो layer फैला होता है उसको हम G layer करते है इसको हम G layer करते है इस layer को एक और नाम से जाना जाता है protonosphere यूंकि इस layer में proton की जो मात्रा होती है वो अधिक होती है proton अधिक नंबर में यहाँ पर पाजाते है proton क्यों पाजाते हैं क्योंकि high intensity वाले x ray और gamma ray जब इस layer में इंटर करते हैं तो गैसों को जब वो आयोनाइज करते हैं तो उन गैसों में से electron निकल करके बाहर जला जाता है तो उस गैस मालेक्यूल में जब electron बाहर निकल जाता है तो उस समय उसमें proton की जो नंबर होता वो अधिक हो जाता है तो इसलिए इस layer को जी layer को proton स्फियर के नाम से भी जाना जाता है इस layer में proton की मात्रा अधिक होने के कारण जब x ray और gamma ray इस layer में इंटर करते हैं और जब यह proton से टक्राते हैं तो टक्राने के बाद एक light प्रूडूस करते हैं तो टक्राने के बाद एक क्या करते हैं यह light प्रूडूस करते हैं जब भी x ray और gamma ray जब x ray और gamma ray इस proton स्फियर की proton से टक्राते हैं तो टकराने के बाद चाह करते हैं एक light produce करते हैं उस light को बोलते हैं Aurora उस light को बोलते हैं Aurora इक special type की light है जो X-ray और gamma-ray के proton से strike या ट्रकराने के बाद produce होती है इस तरह की जो फिनामना होती है यह सिर्फ पोल पे ही दिखी जाती है सिर्फ पोल पे ही दिखी जाती है नौर्थ पोल और साउथ पोल जब इस अरोरा का फार्मेशन नौर्थ पोल पे होता है तो उसको बोलते हैं अरोरा बोरियालिस अरोरा बोरियालिस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि नौर्थ पोल पी जो अरोरा का फर्मेशन होता है उस अरोरा को क्या गते हैं उसको बोलते हैं अरोरा बोरियालिस और साउथ पोल पी जो अरोरा का फर्मेशन होता है उसको बोलते हैं अरोरा अस्ट्रालिस एक point और उसमें बताना रगया है कि 300 to 400 km 300 to 400 km की layer को बुलते हैं Aplicon या Barnet layer 300 to 400 km की layer को जिनौने discover किया था उनके नाम पे इस layer को Aplicon या Barnet layer के नाम से भी जाना जाता है अब बात करते हैं, atmosphere के सबसे last layer, idiosphere की, idiosphere is the outermost layer of our atmosphere, okay, this is the outermost layer of our atmosphere, यह हमारे atmosphere का सबसे बाहरी layer होता है, इसकी जो थीकनेस होती है, या इसकी जो उचाई होती है, वो 400 से 1000 km की उचाई तक पाय जाता है, मतलब कि 1000 km की ऊपर कोई भी atmosphere नहीं पाया जाता है, idiosphere के अगर importance की बात करें, तो idiosphere में polar satellite launch किया जाते हैं, polar satellite launch किया जाते हैं, irs जिसकों irs करते हैं, so my dear students, यह रहा हमारे atmosphere का structure, detailed structure, अगर आपको इसमें कुछ query हो, कोई अगर कुछ बात समझ में ना आया हो, so please you can contact me, description box में मेरा contact number है, जो whatsapp number भी है, या आप मुझे comment करके भी video पे पूछ सकते हैं, so dear students, अगर आपको मेरा यह lecture पसंद आया हो, so please like, comment और share करना मत भूलेगा, thank you so much,